कि दोस्तों आज मैं आपको LLP लिमिटेड लाइबिटी पार्नेशिप के बारे में सारी डिटेल बताने वाला हूं कि बनाना कितना सही है क्योंकि मैंने देखा है जादा तर लोग सरफ कोश्टिंग कम है कंप्लाइंस कम है एस कंपेर टू प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इ वीडियो को आखिस दिख लीजेगा कि बहिए क्या सिर्फ इसी बेस पे एललपी बनाने ठीक है या नहीं और एक्सपर्ट मैं आपको क्या क्या अडवाइस करूंगा एललपी के लिए और बाकी लोगों को मैं क्या-क्या पॉइंट बताता हूं जब आप एललपी के डिसें गडेन अग्ट्रस पहले तो टोलपी होती प्रपार्नेशुक्रपे इwno एक विखती होता हमिशा जब कभी आप काम खोलते हो घ्रंथ पार्नेशें के अंदर दो विखती होता है लेकिन इसमें लोगिटी क्या होती है अनल लिमिटेड प्राइवरकम लीमिटी में थोले कंप यानि कि कोई दो लोग काम करना चाहते हैं लेकिन प्राइवेट लिमिटीड कम्री चुना ही चाहते हैं ज्यादा है वह रिल्टिशन यह वह फ्राण हिंका सब चीजों को लेकर तो यह कंसेप्ट आया कि भाईया आप एक पार्णेश्विफ हम बना लो जिसका नाम रखेंगे मतलब क्या है लेकिन अब दोस्तों कोई भी चीज में बनाने जा रहा हूं तो उसके बैनेफिट और लुकसान क्या है वह पता नहीं जूरी है सबसे बहुताओं आपको बैनेफिट यह सेपरेट लीगल एंटिटी होती है यानि कि आपने एबी सी एलेटी बना ली एबी सी मैं माल लेता हूं उसका नाम यहीं है जो भी आप नाम रखोगे ऐसी मिलेगा आपको नाम उसके साथ में ल एल पी इसकी इंकम टैस रिटन अलग से जाएगी जेश्टी नंबर अलग से लेना पड़ेगा आपको इंकम टैस अलग से बनना पड़ेगा बैलन्स इस बनेगी बैंक अलग से खुलेगा एक अलग से लेगल एंटिटी यानिकि दो लोग ने मिलके बनाई है जो दो लोग अपनी अलग भरेंगे इसकी इसकी अपनी है मेरी स्पॉंसिवर्टी मेरी अपनी है एक पार्टनर पार्टनर ने कुछ गलत काम कर दिया है कुछ मिस कंड़क करा या कोई गलती कर दिया है आप चला रहे हो लेलपी को लेलपी के लिए ने फ्रॉड करा तो उस एक फ्रॉड के लिए जो केस लगेगा जेल जाना है पेनल्टी है टैक्स है कुछ भी है बी से उसकी रिकॉफरी नहीं सकती शर्त यह है कि बी को प्रूफ बना पड़ेगा कि मुझे चीज की नॉलिज नहीं थी जो काम करा एक रहा है जैसे इंकम टैक्स रिटन पर डीचल सिनिचर किसके लगेवें हैं यह भी इंपोर्टन करता है जो हम कराते हैं बड़ी बारी क्यों से धान रखते हैं कि बगया ए ने इंकम टैक्स रिटन साइन करी है जेस्ट को व है यह आतेयों में एक खुर्र कर रहां, पचास-फचास हजार रूपर दोनों का शेयर है एक लाख पचास हजार रूपर दोनों पाहटन का शेयर है terai में नशश्य किसीफी डिये आपकी है चलने लाउस पीज्निक्स में मैं लिखो ब्सक्तष तक ही है यानि कि अगर दस क्रोड की भी हो गई है तो आप से सिर्फ पचास और पचास हजार जो आपका शेर है जो भी होगा मैंने एक्जम्पल लिया है आपको वही पर करना पड़ेगा अब यहां पर एक छोड़र पाइंट और भी दूस्तों आपने एक क्रोड का लोन ले लिया और आपने का सची आप से सिर्फ पचास पचास हजार तक होगी सब्जेक्ट्ट फ्रॉड ना हो और आपने कोई गांटी ना दियो है जानी कि जब आप पार्नेशिफ हम बनाते हैं एक जीड के सुरू उसके अंदर स्टाट अप का रिकॉनाजिशन नहीं मिलता आपको डी आई पीपी से जो स इस केस में मिलते हैं और प्रमेट लिमिटेट कमड़ी में ही मिलते हैं वीडियो मंना चुका हूँ स्टाट अपको लेके स्टाट में कहते हैं सिर्फ तो कोई भी दो लोग बन सकते हैं में दिमाग में एलपी का आइडिया आया हस्बेंट वाइब से शुरू कर लिया और और मैंनेजर सेम होते हैं सबस्के बड़ा फायदा यह है यानि कि मैंने मेरी वाइफ लिए तो मैं ही इसको चलाओंगा मैं ही पार्टनर ह को गया पार्टनर इंदर वी में ओन ओनर होते हैं और चलाते हैं उनको डिरेक्टर तो वहां पर दोनों अलग हो सकते से मोते हैं तो यह जो सकते हैं अब दोस्तों फायदे के साथ मैं आप मतादू कि इनकी कुछ लिमिटेशन होती है कोई भी लाइश में दूस्तों काम करन के अंदर और दोस्तों मैं आपको बताओं को लिमिटेशन तो सकता है कि आप LLP का जो आइडिया दिमाग में उसको निकाली दें और मैं आपको बताओं मैं कभी भी किसी को भी के लिए रिकमन नहीं करता इंकम टैक्स रेट 30 परसेंट के अंदर यानी कि किसी की एक कोड की इंकम हुई है तो दोस्तों 30 परसेंट लग जया उसका 30 लाग रुपे सर्चार अलग लगा अलग लगा 30 लाग रुपे का टैक्स जबकि यही प्रावेट लिमिट कंपनी के अंदर 25 परसेंट है एक 15 परसेंट भी है मैनुफेक्शिंग वालों को 15 परसेंट है वैसे वालों को तो चालिश पच्छार रुपे में साल की कंप्लैस हो जाती है स्ब्सक्राव का नुकसा नियुक्सा है मैं कहरो यहां परसेंट यहां पर रहे हैं कुछ पेसिवाइट के बाद तो हें को फजतेंग परसेंट को नंतरी परसेंट तो वहीं के ने लोन फिरों बैंक तो मैं प्रेक्टिस यह भी हूं लोन भी कराता हूं लोगो के धान रिखता हूं चुछो का तो दिक्क्त आती है लोगना एक सेक्टर से नहीं है इस वज़े से थोड़ सा लोन में दिक्क्त आती है इन्वेस्टर और स्टाटप अगर आप सोच रहों कि भविश्य में काम बढ़ेगा और मैं किसी इन्वेस्टर लोन नहीं देगा ना तो से एंजल इंवेस्टर में मिलेगी ना उसे हाई नेटवर्ट इंडिवल से बढ़े लोग होते हैं वह पैसे दे पाते या वेंचर कैप इसलिए कभी इन्वेस्टर और स्टाटप इन लोगों को पैसा देते नहीं है और बैंक वाले भी हैस्टर से नहीं है लाला आदमी है पैसे डाला है निकाला है लग चला रहा है पजनी कैसे कर रहा होगा इसको अम लोन में प्रेशन नहीं देंगे सबसे बड़ा इंपोर्टेंट पॉइंट जो मैं लोड करता हूं मैंने बताई दिये एक चीज़ और भी है अब मैंने एक बनाई है मैं क्या का मैं पार्टनर हूं आप अब बनाते हैं प्रेविड लिमिटिड कमपनी आप कहते हो मैं इस कमपनी का CFO हूं वह से एक मैं चेर्मैन हूं चेर्मैन ऑफ एबीसी लिमिटिड ना बड़ा बोलने में फरक आयाता है और सामने वाला देखती जो है एक अलग इंप्रेशन रता है कंपनी के सिएफो आएं कंपनी के चेर्मैन आया बोलने में बाटनर परक्षा है इन बताना पड़ेगा या बने करते हैं अगर आपने आर्टी नहीं जब नहीं लेकिन बना लेक्टे नी करते हो तो प्रेन्टिय पहुच जादा है उस्थ deli तो पचला की लांख सोच रहे हों करें काम में इस में बडी हो गई है कुछ पेज को मैंने रेड करा हुआ है मुझे शायद लगता है कि शायद जो बनाते हैं या पार्टनेशिवं बनाते हैं उनको इस कंसेप्ट के बारे में पता हो दोस्तों इंकम टैक्स में सेक्ष्टन है फुट्टी वह कहता है कि जो भी आप पार्टनर को पैसा देंगे यानि कि अन्दर जो भी पार्टनर इंत्रेश्ट लेगा किसी तरह का भी पैसा लेता है वह खर्चे में अलाव नहीं होता लाव लेकर यानि कि एक फर्म के अंदर अगर एक क्रोड का प्रफिट हुआ है और इस में से ब्सक्रार यार हमने क्या करा एक क्रोड का यानिकि लिया लहां तो आप के साथ से कैलकुलेशन पहले यहोगा एक करोड उसमें एड कर दिये जाएगा यानि की फर्म की इंकम लेगा दो करोड जितना भी आपने पैसा लिया है सारा एड हो जाता है वो खर्चा अलाउन नहीं होता पार्टर देमेशन जितना भी लोग है तो यह calculation किनी परती है तीन लाग के profit पे आपको डेल लाग मिलेगा यह 90% और बच्चे वे पर 60% तो बहुत बार जब आपने profit calculation करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको कम से कम 25-30% जो profit होगा ना आप calculation किसी से पुझवा भी लेना आपको अपनी income पर 55% का tax पे करना पड़ेगा यानि कि एक कोड़ में एड नहीं करना पड़ेगा इस calculation को लगों को बढ़ा दिया तो लगों को खुलनी चाहिए बड़ा इंपोर्टन को दोस्तों लोगों को खुलनी चाहिए बड़ा लोयर है अब लोयर को ना कि जाना है ना कुछ करना है तो लोयर ल्टी पर बना सकते हैं आठीटेक्स ल्टी फ़म बना सकते हैं प्यादतर लूग अगर को लोकल बिजनिस कर रहा है मिलीट है सब्सक्राइब होगहाँ तो लोगे जोड़त क्लिन मेरे पास इस दॉपनी था WhÇ अगर पर जी मोझा शूब हो गई ने कुछू सब्सक्राइब घार अगर हमना हमना है कोई दिक्कत है तो दिक्कत आएगी कि अगर निकाल नहें यह और भार निकाल नहीं हो तो भी दोस्तो ऐसे टिक है क्योंकि प्रावेट कें अंदर अप पैसा लेते हो वह सैलरी होगी और ज्यूं मित्या कि आ इसमें चीजों की restriction होती है आपको इसमें systematic तरीके से चलना होता है अब दोस्तों LLP का procedure थोड़ सा बता जिता हूं अगर आपको लगता कि नहीं यार इस बिजनिस में बन्वाऊंगा तो आपको एक तो चाहिएंगे digital signature एक LLP का नाम जो सब्सक्राइब इंपोर्टेंट है ताक को भी बाते हैं LLP की वारे में लिखे जाती है तो खर्चा दोस्तों 10,000 से 12,000 के आसपास आता है LLP में प्रेवेट लिमिटीट कमनी जो बनती है दोनों में approximate सेमी खर्चा दोस्तों और सेम चीज़े ही बनती है तो मुझे लगता है निये बनाने में कुछ ज्यादा बश्ता होगा एन्युल कंप्लेंस की बात करोंगो दोस्तों 15 से 20,000 रुपे में पूरे साल का मेंटेनेंस डिकॉर्ड बनाना बैलन शीट यह सब चीज़ आती है मिनीमम डिपैंड करता कि आपकी सेल कितनी है कितने बड़ी लेवल पर काम कर रहो तो खर्चा लाग भी हो सकता है दो कोई भी तोर पर देखें निकाल सकता है आप इसे कन्वर कर सकते हैं आपको लगता है यह स्टार्टिंग है थोड़ी कंप्लेंस कम रहेगी एलव बना लेता हूं बाद में कर लोंगा तो आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं अजोस्तों मेरे डवाइस हर वीडियो में बताता कि भया आपको थोड़ी चीजों का धान रखना है जब बनाएंगे आप पहला पॉइंट है अगर आपको लगता है कि यह थोड़ी सी कम रखने है वह जड़ा फरग नहीं है ना उसको बनाने में ही और नहीं चलाने में लेकिन नुकसान जाता है फाइदा थोड़ा सा है बनाने में चलाने में इतना खर्चाया अगर तो आप फिर एक प्रिवेट लिम्टीट कमनी बना लें ओनलें उनलर में बनाता हूं कि जिनको पता ही नहीं है जो लड़गल रखे वह हैं मों क्या करते हैं लेल पीड दटिरफिंट्रवें करते तो कभी भी आप बनवाय हैं दिसकस करके लटे में कैसे बनने क्या होना भविश्य में क्या काम करूंगा अभी क्या काम कर रहा हूं आगे करूंगा न करूंगा बहुत सारे पॉइंट यह चाहिए परशान नहीं क्यों क्यों लोग प्रफेशनल नहीं होते कुछ वेबसाइड्स हैं जो सिर्फ यही काम करती हैं दोस्तों आशा करता हूं का पूरा कंसेप्ट आज के लिए रोग गया होगा अगर वीडियो अच्छी लगए और फर्स्ट आम ये चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल ऐकन में ओल कि नहीं है और दोस्तों आप इसके लिए मुझे भी फोन करके अडवाइज ले सकते हैं मेरा फोन नंबर और इमिलाडी मैंनेचर दीवी है उसको जल मिलूंगा अगली वीडियो के साथ तक तक लिए नमस्कार